नमस्कार, Live Cities देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ रिया। आज हम बात करने वाले हैं कि Viral Fever जो हो रहा है इसमें खान पान कैसा रखें, क्योंकि बहुत बार देखा जाता है कि लोगों को बुखार हुई है तो उसे बहुत वीकनेस हो जाती है। वीकनेस के बाद शरीर ऐसा लगता है कि उठने या फिर बैठने में या फिर कोई काम करने में मन नहीं लगता। तो ऐसे में किस तरीके से खान पान रख सकते हैं, क्या क्या परहेज कर सकते हैं, इस विषय में हमारे साथ पूरी जानकारी देने के लिए मौजूद है Dr Diwakar Tejaswi, जो कि बिहार के जाने माने फिजिशियन है। तो डॉक्टर साहब, तो सबसे पहले आपको बहुत बहुत स्वागत है।
जी, बहुत धन्यवाद रिया जी।
डॉक्टर साहब, जैसा कि आपने पिछले वीडियो में जिक्र किया था कि Viral Fever है तो ऐसे में बचाव क्या क्या कर सकते हैं, ऐसे में जो लोग वीकनेस से सफ़र कर रहे होंगे इस बुखार के बाद, वो खान पान कैसा रख सकते हैं?
हाँ, इसके बाद क्या होता है कि जो पोस्ट रिकवरी होती है ना, उसमें बहुत ज़्यादा वीकनेस की चीज़ देखी जाती है। तो उसमें 2-3 बातों पर बहुत ज़्यादा ध्यान रखना आवश्यक होता है। और अभी भी देख रहे हैं जैसे कि स्थिति है, उसमें सबसे पहला इम्पॉर्टेंट चीज़ होता है कि आपके न्यूट्रिशन ठीक रहे। बहुत बार क्या होता है ना कि फीवर के बाद लोग कहते हैं कि अभी हमको रेस्ट में चाहिए, हम कुछ नहीं खाएंगे क्योंकि पेट फिर भारी हो जाएगा, ये हो जाएगा। वो कतई नहीं करनी चाहिए। न्यूट्रिशन मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। आपको फीवर हो चाहे कुछ भी हो, आप अपना न्यूट्रिशन मेंटेन करते रहें, खाते रहें, खाली पेट न रहें। और बहुत मिसकंसेप्शन होता है कि अगर हम फीवर में हम कुछ नहीं खाएं तो अच्छा से जल्दी से रिकवरी हो जाएगी। उसमें क्या होता है कि शरीर में इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स की और जो इलेक्ट्रोलाइट्स है उसकी कमी हो जाती है। और विशेषकर वैसे लोगों में जो डाययूरेटिक्स पर हैं, जो ब्लड प्रेशर जिनको है और वो दवाइयाँ ले रहे हैं, कार्डियक पेशेंट्स हैं, जो जो यूरिन ज़्यादा कराती है, तो वैसे में यूरिन भी ज़्यादा हो रही है, फीवर में आप कमजोरी हो रहे हैं, आप खाना भी कम खा पा रहे हैं और साथ में पसीना से नमक भी, सॉल्ट बहुत निकल जा रहा है। तो हाइपोनेट्रीमिया, नमक की कमी, ये इस मौसम में बहुत देखी जा रही है। और जब नमक की कमी एक मानक से कम हो जाती है, बहुत ज़्यादा कमजोरी और कन्फ्यूजन का स्टेट हो जाता है, वो पहचानने में भी किसी किसी को परेशानी आती है लोगों को। तो ऐसे में नमक और लवण की कमी शरीर में नहीं हो, इसका ध्यान रखें। खान पान पर ताज़ा सुपाच्य चीज़ नियमित रूप से खाते रहें फीवर के दौरान भी, और उसमें इजीली डाइजेस्टेबल चीज़ खाएं। बहुत लोग घबरा करके क्या होता है कि बहुत क्लिष्ट खाना खाना शुरू करते हैं कि ताकत मिल जाए। एक तो एक तरफ तो एकदम नहीं खा रहे हैं, एक तरफ बहुत क्लिष्ट खा रहे हैं। तो बहुत क्लिष्ट, बहुत भारी खाना खाने में भी, जिसमें कि बहुत ज़्यादा अगर घी तेल वाला सामान है तो वो भी पाचन प्रक्रिया पर असर करेगा। तो आप सामान्य सुपाच्य चीज़, जैसे मड़गिल्ला चावल होता है, खिचड़ी होती है, मुलायम चोखा होता है, ग्रीन वेजिटेबल्स का चोखा होता है, ये सब चीज़ें खाएं। और अगर आपको हफनी की शिकायत नहीं है तो दही सबसे बढ़िया खाना होता है, वो डाइजेस्टिबल भी अच्छे से होता है, वो खाएं। और साथ में नमक चीनी का घोल, ORS का घोल लेते रहना चाहिए, जिससे कि आपके पसीने के द्वारा जब पसीना से छूटता है, जब फीवर उतरती है, तो बहुत सारा सॉल्ट लॉस हो जाता है, वाटर लॉस हो जाता है, तो उस उसकी भरपाई भी होती रहे।
इस पर ध्यान रखना है। दूसरी चीज़ है कि आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए पोस्ट रिकवरी, जब आप कमजोरी भी है तो खाना पीना खाते हुए, न्यूट्रिशन को मेंटेन करते हुए सात घंटे की स्लीप जरूर लें। सात घंटे के स्लीप होने से आपकी बॉडी की रिकवरी पार्ट फास्टर फास्टर होती है, तेज होती है और आप पुनः अपने पुराने स्थिति में आ, जल्दी आ सकते हैं और आपको ताकत शक्तियाँ भी वापस जल्दी मिल सकती हैं। तो इसकी भी ध्यान रखनी आवश्यक है। और जैसे आपको पुरानी शक्ति थोड़ी मिलनी शुरू हो जाए तो आप अपना वॉक, एक्सरसाइज, योगा जो करते हैं वो शुरू करते हैं, उससे भी आपको स्ट्रेंथ और ज़्यादा मिलेगा, मानसिक रूप से, फिजिकल रूप से भी।
डॉक्टर साहब, जैसा कि आपने बताया कि खिचड़ी या फिर बहुत सारी चीज़ें ऐसी खाने को बताई, ऐसे में इन्हें कौन सी चीज़ें हैं जो नहीं खानी चाहिए?
हाँ, इस समय आ, पहला, अगर आप पोस्ट रिकवरी फेज में हैं, बाहर का कोई चीज़ कतई ना खाएं। अगर बाहर का चीज़ खाते हैं इस समय, अगर वो इन्फेक्शन पुनः आपको हो गया तो बैक टू ज़ीरो पर ले जाएगा, आपको तुरंत कमज़ोर कर देगा, पुनः आपको अटैक कर देगा कमजोरी का। दूसरी चीज़ कि एकदम ताज़ी बनी हुई चीज़ खाइए। सुबह का रखा हुआ फ्रिज में और शाम में और रात में और कल हो करके उसे डिले करके ना खाएं, बासी चीज़ कतई ना खाएं। तीसरी चीज़ कि क्लिष्ट चीज़ जिसमें मसाला बहुत पड़ा हो, जिसमें तेल बहुत पड़ा हो, जिसमें पुराने तेल भी हो, वो सब चीज़ें ना खाएं, क्योंकि उसको वो आपके पाचन प्रक्रिया को असर करेंगी और उसमें इन इंडाइजेशन बढ़ेगी, आपको गैस बहुत बढ़ेगा, क्योंकि दवाइयाँ का भी सेवन आप कर चुके हैं। इसलिए सादी, बिना मसाला, कम से कम मसाले वाले और कम से कम तेल घी वाले चीज़ों का सेवन करें इस पर्टिकुलर फेज में।
तो शुक्रिया डॉक्टर साहब, जो आपने बताया कि वायरस की चपेट में जो लोग हैं उन्हें क्या क्या खाना चाहिए, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
जी, बहुत धन्यवाद आपका।
तो आप Dr Diwakar Tejaswi को सुन रहे थे, जिन्होंने हमारे साथ पूरी जानकारी साझा की है कि अगर कोई वायरस से चपेट में था और उससे रिकवरी कर रहा है तो उसने क्या चीज़ खाना चाहिए, क्या चीज़ नहीं खाना चाहिए। उम्मीद है आपने अच्छे तरीके से इसे समझ भी लिया होगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, Facebook पेज को लाइक कर ले। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।